इस वक्त मुंबई यानी कि आर्थिक राजधानी इस देश की मानो थम सी गई है, क्योंकि मुंबई में इस वक्त चल रहा है अब तक का सबसे बड़ा, बहुत बड़ा बिजली संकट। आज पहला दिन है, हफ्ते का पहला दिन है, कामकाजी सोमवार है। ऐसे में जैसे ही दिन की शुरुआत हुई, जैसे ही ऑफिसेज में काम शुरू हुआ, जैसे ही फैक्ट्रीज में उपक्रम में काम शुरू हुआ और जैसे ही लोकल चली, वैसे ही ग्रिड के फेल होने की खबर आ गई। 10:03 पर यह बिजली गुल हुई थी, लोकल ट्रेन सेवा प्रभावित हुई, लोकल ट्रेन वहीं की वहीं खड़ी रह गई, पानी सप्लाई प्रभावित हुआ, petrol pump प्रभावित हुए, petrol pump थम गए करीब 1 घंटे से ऊपर। यानी कि सरकार पूरे तरीके से फेल, ये किरीट सोमैया कह रहे हैं। लोगों को अब तक बत्ती रिस्टोर नहीं कर पाई है, जबकि जो बिजली कंपनी है उसका यह कहना है कि ये सिग्नल फेल जरूर हुआ है, लेकिन इस पर काम किया जा रहा है, जल्द से जल्द ये बत्ती, ये बिजली स्टोर कर ली जाएगी। लेकिन फिलहाल खबर यह आई है कि मुंबई के बहुत बड़े इलाकों में, मुंबई के तमाम इलाकों में, जिसमें मुलुंड का इलाका है, ठाणे का इलाका है, बांद्रा का इलाका है, ईस्ट का इलाका है, ये तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर बिजली गुल होगी। अस्पतालों तक में बत्ती गुल है, अस्पतालों तक में बिजली गुल है। यात्री परेशान जहां के तहां खड़े रहे, यात्री परेशान जो कि लोकल जिस जगह पर थी उसी जगह पर खड़ी हो गई, मानो थम सी गई। ये देखिए आप, लोकल ट्रेन सेवा कैसे ठप हुई, लोगों को बीच में ही उतरना पड़ा, पहले काफी देर तक इंतजार करते रहे। और जैसा कि हमने आपको पहले भी जिक्र किया है, क्योंकि आज कामकाजी सोमवार है, ऐसे में लोगों को तुरंत ऑफिस पहुंचना था, फैक्ट्री पहुंचना था, काम वाली जगह पहुंचना था, तो ऐसे में लोगों को पैदल यात्रा करनी पड़ी। बाहर निकले, उसके बाद कोई ऑटो से या फिर कोई बेस्ट की बस से अपने ऑफिस की तरफ जाता हुआ देखा। वेस्टर्न पावर ग्रिड में ये बड़ा फेलियर आया, जिस कारण से 10 बजे के करीब ये बिजली गुल हो गई थी, बिजली चली गई थी। अब तक पूरे तरीके से रिस्टोर नहीं हो पाई है। कई इलाकों के घरों में भी बिजली गुल है।
हाँ, इसको काटते रहिए।
राकेश त्रिवेदी लगातार इस वक्त ग्राउंड जीरो से मौजूद है, साथ ही साथ अंकुर भी हमारे साथ मौजूद हैं। राकेश, आप जहां पर खड़े हैं, मैं पीछे देख पा रहा हूं कि लोकल खड़ी है। लोग हम देख रहे थे उन तस्वीरों में कि जहां की तहां लोकल अगर खड़ी रही, वो पैदल ही अपने ऑफिस को जाने के लिए मजबूर हो गए। क्या इस वक्त के हालात हैं, क्या अपडेट है?
देखिए सचिन, मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूंगा। ये तस्वीर गोरेगांव और मलाड स्टेशन के बीच में है और यहाँ पर पिछले 2 घंटे से कुछ यात्री अभी भी फंसे हुए हैं। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि क्या तकलीफों का सामना कर रहे हैं, क्या किन शब्दों में बयान करेंगे आप अपनी तकलीफ को?
बोलो भाई, क्या हम लोग बोले तब फंसे, देखो 2 घंटा तो हो गया सर इधर ट्रेन में।
क्या कुछ अनाउंसमेंट हुआ, कुछ पता चला कब शुरू होगी?
कुछ अभी कुछ अनाउंसमेंट नहीं हुआ।
आप क्या कहेंगे सर, आप क्या कहेंगे भाई साहब?
जी, कब से फंसे हुए हैं आप लोग?
2 घंटा, 2 घंटा हो गया।
हाँ, कहाँ जाना था, अभी कैसे जाएंगे आगे?
हमको जाना था भाईंदर।
और अभी भाईंदर तो काफी दूर है, कैसे जाएंगे?
क्या करें फिर, अगर और टाइम लगेगा तो पीछे घर घर जाना पड़ेगा। आज का दिन वेस्ट हो गया।
अब बिना पंखे के बैठे हैं आप लोग यहाँ पर,
और क्या करेगा, मुंबई का ऐसा सेवा है, मुंबई में इस तरह से सेवा है तो हमको तकलीफ झेलना पड़ेगा।
क्या बाकी लोग उतर के चले गए पैदल कुछ लोग?
हाँ, कुछ दिन उतर के चले गए।
आप क्या सोच रहे हैं अभी कब तक आप उतरे?
जब तक रुकना है जितना रुकेंगे, उसके चला जाएगा।
देखिए, मुंबई का नाराज है मुंबई से। जिस मुंबई में यहाँ रहते हैं, इतना टैक्स पे करते हैं, वहाँ पर देश की आर्थिक राजधानी में जब इस तरीके के हालात होते हैं तो मुंबई कर की ये तकलीफ है जो आप सुन रहे हैं कि 2 घंटे से महीने जाना है भाईंदर। अगर ये यहाँ से उतर के पैदल भी बाहर निकलते हैं तो इन्हें भाईंदर जाने के लिए शायद कोई बस या ऑटो वहाँ तक जाने के लिए मिलेगी भी या नहीं मिलेगी या पता नहीं। अगर नज़दीक का कोई फासला होता तो शायद ये ऑटो रिक्शा से चले जाते, पैदल चले जाते। इस वक्त दूसरी बड़ी अपडेट ये भी है यहाँ पर सचिन की जो कम्युनिकेशन सर्विसेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हुई है। खासतौर से जो डेटा सर्विसेज हैं, internet सर्विसेज हैं, वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुई है। इस वक्त मुंबई के लाखों करोड़ों जो यूजर्स हैं, मोबाइल यूजर्स, उनमें से कई सारे सर्विस प्रोवाइडर्स का जो internet सर्विस है वो अफेक्ट हुआ है। आपके सारे ईमेल्स, आपके व्हाट्सएप्स, आपके मैसेंजर्स, तमाम ये जो सेवाएं हैं वो इस वक्त ठप हैं। और अगर आप किसी को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ फ़ोन कॉल के जरिए ही कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। गनीमत है इस बात की कि कम से कम फ़ोन कॉल के जो नेटवर्क है वो इस वक्त चल गए। बाकी सड़क यातायात की तस्वीरें हमने देखी कि वहां पर traffic signal बंद है, जिस वजह से मैनुअली जो है पुलिस कांस्टेबल्स वहां पे ट्रैफिक को मूव कर रहे हैं। दूसरी तरफ रेल सेवा का ये हाल है, हवाई सेवा भी जो है वो प्रभावित हुई है। इसके अलावा सबसे बड़ा जो चिंता का विषय है वो है मुंबई के।
अच्छा, मैं एक और अपडेट दे दूं राकेश त्रिवेदी, क्योंकि 2 घंटे से बिजली गुल है, 2 घंटे से ज्यादा ही कुछ मिनट हो गए बिजली गुल है, लेकिन फिलहाल एक बार फिर से पावर कॉर्पोरेशन की तरफ से बयान आया है, अडानी पावर की तरफ से, वो ये कह रहे हैं कि अब 1 घंटा और लगेगा, रिस्टोर कर ली जाएगी। 1 घंटे पहले ये कहा जा रहा था कि घंटे भर के भीतर बिजली रिस्टोर कर ली जाएगी, काम चल रहा है। वहीं ऐसे में किरीट सोमैया ने निशाना साधा है कि आज का दिन जब इतना महत्वपूर्ण होता है, जब आपको मालूम है कि कामकाजी मुंबई का एक एक सेकंड कितना कीमती होता है, तो ऐसे में कैसे आप पूरी मुंबई को बाधित कर सकते हैं, कैसे आप पूरी मुंबई को खड़ा कर सकते हैं कम से कम 2 घंटे से ज्यादा कि वो स्टैंड स्टिल हो जाए, अस्पताल से लेकर के लोकल से लेकर के हवाई सेवा तक पर असर हुआ है। हालांकि बिजली संकट पर हेल्पलाइन जरूर जारी किया गया है, लेकिन लोग देखिए किस तरीके से लोकल में बैठे हैं, वो परेशान है। अंकुर त्यागी, क्या अपडेट आपके पास है? पहले 2 घंटा कहा जा रहा था, अब 1 घंटा और कहा जा रहा है, यानी कि संकट बड़ा है। और एक बार जब सब कुछ यानी कि बड़ी सप्लाई जब वेस्टर्न पावर ग्रिड से होती है, तो क्या इसका कोई ऑल्टरनेट नहीं था, कोई प्लान भी नहीं था?
देखिए सचिन, सवाल मेरे लिए।
जी जी अंकुर, बोलिए बोलिए।
आवाज आ रही है तो अंकुर बोलिए, मैं आपसे ही पूछ रहा था।
हेलो।
नहीं लगता अंकुर तक आवाज नहीं पहुंची, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल हो जाता है मुंबई का ये कहता है कि जब उसका एक एक सेकंड कीमती है, उसे पहुंचना होता है अपने ऑफिस से लेकर तमाम जगह, वो इतना टैक्स पे करता है। 2 घंटे से ज्यादा हो गए मुंबई स्टैंड से, petrol pump बंद पड़े हैं, लोकल सेवा ठप है, लोकल जहां की तहां खड़ी हुई है, पानी की सप्लाई बंद हो गई है, पानी घरों तक नहीं पहुंच रहा है, जो सप्लाई थी बिल्कुल रुक गई है। मुंबई में बड़ा बिजली संकट है, traffic signal पूरे तरीके से फेल हो चुके हैं, traffic signal बंद है, petrol pump भी बहुत जगहों पर बंद है, रेल सेवा पर असर है और जो हवाई सेवा है उस पर भी असर है। तो मुंबई में बिजली संकट गहरा गया है, मुंबई इस वक्त काफी बाधित नजर आ रही है। राकेश के पास एक बार फिर से चलते हैं, इससे पहले कि अंकुर की आवाज को मैं ठीक करने की कोशिश करूं। राकेश, एक बार फिर से कुछ और यात्रियों से अगर हम बात करेंगे, और दूसरा आप तक क्या अपडेट है, कब तक ये ठीक होगी? क्योंकि पहले 2 घंटे के पहले कहा गया था 1 घंटा और लगेगा, अब 1 घंटा और कहा जा रहा है, यानी कि संकट तो बड़ा है।
निश्चित तौर पर संकट काफी बड़ा है सचिन, और एक तरफ जहां पर यह अनाउंसमेंट किया गया है, जैसे कि आपने बताया कि 1 घंटे और लग सकते हैं, वहीं बीएमसी कमिश्नर ने तमाम हॉस्पिटल्स के लिए ये निर्देश दिए हुए हैं कि वो अगले 7 घंटे के लिए बैकअप अपने पास तैयार रखें। खास तौर से डीजल की सप्लाई को लेकर के जो हिदायतें दी गई हैं, क्योंकि जहां पर आईसीयू बेड्स हैं, वेंटिलेटर्स हैं, जहां पर ऑक्सीजन सप्लाई इस वक्त मरीजों को दी जा रही है, वो सबसे बड़ी चिंता की बात है और वो सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। वहां पर जनरेटर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, लेकिन जनरेटर्स के जो डीजल है वो अगर खत्म ना हो जाए उसके लिए एक disaster management control room setup किया गया है। वहां के जो कंसर्न अथॉरिटी के जो पर्सन हैं उनके नाम और नंबर रिलीज किए गए हैं और हॉस्पिटल्स को कहा गया है कि जैसे ही आपको कोई जरूरत पड़े उसके ठीक थोड़ा पहले ही आप जो है बफर टाइम रखते हुए सूचना दीजिए, अलर्ट कीजिए, ताकि आपको सही समय पर डीजल जो है आपको मुहैया करवाया जा सके।
एक राहत की खबर आ रही है, एक राहत की खबर आ रही है कि सीएसटी से हार्बर के बीच की लाइन शुरू हुई है।
यहाँ पे कुछ लोग
सीएसटी से हार्बर के बीच की लाइन शुरू हुई है और सीएसटी हार्बर के बीच की लाइन ये शुरू हुई है। तो राकेश, क्या मैं ये माना जाऊं फेज वाइज ही सही, जहां पर आप खड़े हैं वहां से भी कुछ ही देर में यहां से लोकल्स निकलेंगी, कुछ ही देर में ये लोकल भी शुरू होगी?
जी निश्चित तौर पे देखिए, मुझे अब यहाँ पर बीच बीच में जो है इंजन शुरू होने की भी आवाज़ आ गई है और बीच बीच में ये बंद भी हो गई है। जानकारी ये भी मिल गई कि जहाँ पर कुछ इलाकों में टाटा सर्विसेज की जो टाटा कंपनी की जो सर्विसेज है वहाँ पर कुछ इक्का दुक्का जगहों पर बिजलियाँ हैं, कुछ वहाँ पर सप्लाई है, लेकिन एक बड़ा चंक ऐसा है जहाँ पर बीएसटी जो है वो इलेक्ट्रिक सप्लाई करती है और अडानी जो कंपनी है वो सप्लाई करती है, तो वहाँ पर सेवाएं जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई हैं। हालांकि अभी तक कोई अनाउंसमेंट यहाँ पर नहीं किया गया है कि कब तक जो है यहाँ पर ट्रेन शुरू होगी। अगर ये ट्रेन शुरू होने वाली होती तो सबसे पहले यहाँ पर अनाउंसमेंट किया जा रहा है। वहाँ दूर जो है गोरेगांव स्टेशन जहाँ पर है वहाँ लगातार पैसेंजर्स के लिए अनाउंसमेंट किया जा रहा है कि किस तरीके से आगे जो ट्रेन सेवा है वो बाधित है और जब जैसे ही ये ट्रेन सेवा बहाल होगी सूचना दी जाएगी। सचिन, मैं आपको इससे पहले बता रहा था कि अब जो है लोगों को बिजली के पावर फेलियर के चलते जो छोटी छोटी चीज़ें जो आम जिंदगी में हम नोटिस नहीं करते वो भी प्रॉब्लम समझ में आ गई है। मुंबई के कई सारे इलाकों में जहाँ पर water supply होता है दोपहर के 12 बजे से लेकर के 1:30 बजे के बीच में अमूमन यहाँ के जो इलाके के जो लोग हैं वो इलेक्ट्रिक मीटर का इस्तेमाल करके पानी को अपनी टंकियों को भरते हैं ताकि जो फोर्स है वो ठीक ठाक आ सके। लेकिन अब फिलहाल जो है वो आज पानी भी नहीं भर पाएंगे, तो ये एक समस्या है। घरों के अंदर जहाँ पर छोटे बच्चे हैं, इन्फेंट्स हैं, वहां पर उनको अपनी अलग दिक्कतें हैं। कुछ जगहों पर लिफ्ट में फंसे होने की भी खबरें आई थी जहां पर फायर ब्रिगेड जो टीम है वो वहां पहुंची।
और सबसे बड़ा बात देखिए ना, अस्पतालों तक में, क्योंकि बड़े से बड़े अस्पताल हम देख रहे हैं कि अस्पतालों में भी बिजली गुल है, सरकारी अस्पतालों में भी बिजली गुल है। अभी हम साइन के अस्पताल की भी दिखा रहे थे तस्वीर, पूरे तरीके से अंधेरा नजर आ रहा है। अब ऐसे में वेंटिलेटर से लेकर के तमाम जो इक्विपमेंट्स होते हैं, तमाम मेडिकल चीजें वो भी बिजली से ही चलती हैं। तो यानी संकट इन मायनों में बहुत बड़ा है। लेकिन इस बीच एक राहत की खबर ये आई कि सीपीआरओ ये कह रहे हैं रेलवेज के कि अब धीरे धीरे लोकल सप्लाई होने लगी, यानी कि लोकल चलने लगी है। एक बार देखते हैं।
10:05 से जो है ग्रिड फेलियर की वजह से जो सबअर्बन ट्रेन्स है वो रुकी है। हमें अभी अभी इंफॉर्मेशन जो मिली है 10:55 से हार्बर लाइन जो है CSMT से पनवेल के बीच में जो हार्बर लाइन है उसे रिस्टोर किया गया है और वहाँ पे ट्रेनें जो है स्लोली हम रिज्यूम कर रहे हैं। जो मेन लाइन है CSMT से कसारा और CSMT के करजत के बीच में ट्रेनें अभी भी खड़ी है। जहाँ सेक्शन में ट्रेनें हैं वहाँ पे हमारा जो क्रू है ट्रेन का वो ट्रेन के अंदर अनाउंसमेंट कर रहा है। जो पैसेंजर्स है उनको जाके हम लोग बता रहे हैं कि आपको ट्रैक पर उतरने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे स्टेशन पर ट्रेनें खड़ी है वहाँ पे हमारा स्टेशन स्टाफ है, सिक्योरिटी पर्सनल्स है, वो लोगों को अपील कर रहे हैं कि इस डिफ़िकल्ट टाइम में हमें कोऑपरेट कीजिए। और वो जो ग्रिड फेलियर है उसमें कंटिन्यूसली जो है हमारे इंजीनियर्स कंटिन्यूसली टच में है। जहां से हमें इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है वहां पे ग्रिड फेलियर होने के कारण जो है ये इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई जो बंद हुई है वो रिस्टोर करने के लिए जल्दी से जल्दी जो है कोशिश की जा रही है।
तो कोशिश की जा रही बाकी और जगहों पर भी जल्द से जल्द जो लोकल है वो शुरू हो जाएगी। मुंबई में देखिए कौन कौन से ऐसे इलाके जिन पर सबसे ज्यादा असर पड़ा है। मुंबई, ठाणे के कई इलाकों में 2 घंटे से ज्यादा हो गया है बिजली ठप है, लोगों के घरों में बिजली नहीं है, पानी की सप्लाई ठप है। सुबह 10:15 बजे बिजली गई थी और लगभग 10:15 के करीब, 10:05 के करीब ये पहला वाकया सामने आया था। 10:15 के करीब पूरे मुंबई से खबरें आने लगी कि पूरी मुंबई में एक बड़ा पावर संकट है और वहां से बिजली बंद है। मुंबई में traffic signal बंद हो गए, सब traffic signal ने काम करना शुरू कर दिया, बंद कर दिया। वेस्टर्न रेल सेवा सबसे ज्यादा प्रभावित हुई, जितनी लोकल चलती हैं वो जहां पर थी वहां की वहां खड़ी हो गई। ठाणे में बिजली ना होने के कारण पानी की सप्लाई बंद है। और राकेश जिस तरीके से कह रहे थे 12 से 1:30 एक बहुत अहम टाइम होता है, बहुत बड़ा मुंबई का एक इलाका वो उसी वक्त ही इलेक्ट्रिक मीटर के थ्रू अपनी टैंकी भरता है या फिर पानी की सप्लाई पर डिपेंडेंट रहता है। अस्पताल देखिए, जो इमरजेंसी सर्विसेज जिसमें आते हैं, अस्पताल यहाँ पर बंद हो गए, ठप हो गए, petrol pump ठप हो गए। अंकुर त्यागी, आपके पास क्या अपडेट है? क्योंकि महानगर तो वही कहलाता है जब आपके पास प्लान बी होता है, और वो महानगर में जब देश की आर्थिक राजधानी हो, आप कैसे 2 घंटे से ज्यादा मुंबई को पैरालाइज कर सकते हैं?
सचिन, सबसे पहले ये जानकारी मैं उन लोगों के लिए बताना चाहूंगा जो इस वक्त टीवी नहीं देख पा रहे हैं, दहीसर से लेके चर्चगेट तक के एरिया जो Zee News नहीं देख पा रहे हैं या कोई भी न्यूज़ चैनल नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन अभी भी मोबाइल पर उनको अपडेट्स मिल रही हैं। Zee News के एप्लीकेशन या Zee News की वेबसाइट पे आके देख रहे हैं। मुंबई के कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां पर अब बिजली रिस्टोर होनी शुरू हो गई है। सबसे पहला नाम थाने मुलुंड का आ रहा है। नवी मुंबई का जो इलाका आता है, नवी मुंबई के इलाकों में मैं आपको बताऊं, खारघर का इलाका, कामोटे का इलाका, वहां पर बिजली रिस्टोर होनी अब धीरे धीरे शुरू हो गई है। ये जानकारी उन तमाम दर्शकों के लिए जो Zee News की वेबसाइट या एप्लीकेशन पर जाकर इस वक्त जानकारी ले रहे हैं हमसे। बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है क्योंकि अब यहाँ से प्रोसेस शुरू हो चुका है बिजली को रिस्टोर किए जाने का। इसके अलावा नरीमन पॉइंट पर भी कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां पर बिजली को, इलेक्ट्रिसिटी को रिस्टोर किया जा चुका है। वहां पर कुछ ऐसे हिस्से हैं इस नरीमन पॉइंट इलाके के जहां पर बिजली आ गई है। अभी हालांकि दहीसर से लेकर चर्चगेट तक का एक लंबा स्ट्रेच है वेस्टर्न लाइन का, जो अभी भी जहां पर बिजली नहीं है, नदारत है, उद्योग धंधे बंद हैं, इमरजेंसी जो सर्विसेज में लगी हुई जो जगह है वहां पर जनरेटर के जरिए वहां पर बिजली को रिस्टोर किया जा रहा है। उनमें अभी भी प्रॉपर बिजली सप्लाई नहीं हो पाई है। और जो इलाके हैं नवी मुंबई के जहां पर बिजली रिस्टोर की गई है, मैं दर्शकों को समझाने की कोशिश करूंगा। भांडुप का जो सब स्टेशन है वहां उसके जरिए, इसके अलावा महापे लाइन का जो सब स्टेशन है वहां पर रिस्टोर की गई है। इसके अलावा पाटगा नाम की एक जगह है, वहां पर जो सब स्टेशन है 400 किलोवाट का, मुलुंड का 220 किलोवाट का जो सब स्टेशन है, और 220 किलो का उरण में और 400 किलोवाट का खारघर कामोटे, ये वो सब स्टेशन हैं जहां पर बिजली को, इलेक्ट्रिसिटी को रिस्टोर किया जा चुका है, सप्लाई शुरू हो चुकी है, ट्रांसमिशन किया जाना शुरू हो चुका है। ये एक बड़ी जानकारी दर्शकों के लिए, क्योंकि अब जिस लगातार बात की जा रही थी, इससे पहले नितिन राउत जो बिजली मंत्री हैं उन्होंने भी साफ तौर पे आके कहा कि 1 घंटा लगेगा। हमने बताया था कि 1 घंटे से ज़्यादा का वक्त लगेगा और यकीनन तौर पे 1 घंटे से ज़्यादा का वक्त लग रहा है कि जो वेस्टर्न सबर्ब्स हैं, दहीसर से लेके चर्चगेट तक का इलाका पूरी तरीके से बिजली रिस्टोर होने में अभी और कम से कम आधा घंटा, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको 1 घंटे तक लेके चलिए, बिजली को रीस्टोर पूरी तरह से रीस्टोर होने में वक्त लगेगा। लेकिन इसका जो 2 घंटे का वक्त बीता, आप अगर वो मुंबई के वासियों से पूछे तो बेहद मुश्किल भरा, क्योंकि जो इमरजेंसी सर्विसेज के जरिए जो लोकल ट्रेन।
तो ये बेहद इंपॉर्टेंट, ये बेहद अहम जानकारी आपने दी है अंकुर, क्योंकि वो लोग जैसा आपने कहा कि जो टीवी नहीं देख पा रहे हैं, मोबाइल से या ऐप से, उनको ये जानकारी आप लोग साझा कर रहे हैं और एक एक उस इलाके की जानकारी दे रहे हैं कि वहां पर बिजली या तो आ गई है या कितनी देर में आ जाएगी। लोकल अगर चली है तो फिलहाल लोकल कहां से कहां तक चली है, कितनी देर में और रिस्टोर हो जाएगी और अभी कितना और वक्त लग सकता है। कौन कौन से ऐसे इलाके हैं, जैसे आपने नवी मुंबई का इलाका बताया, भांडुप का इलाका बताया, दहीसर का इलाका बताया, जहां पर बिजली कुछ देर बाद रिस्टोर हो जाएगी। उसी इंफॉर्मेशन को, इसलिए हम ये कह रहे हैं कि हर जानकारी Zee News पर आप देख रहे हैं और कोई भी जानकारी इस वक्त मुंबई के इस बिजली संकट से जुड़ी आप Zee News पर मिस नहीं होने पाएगी। हेल्पलाइन नंबर भी आप लगातार देख रहे हैं। राकेश, आप भी अपने हिस्से की इंफॉर्मेशन शेयर कीजिए।
जी बिल्कुल, देखिए अभी इन्फॉर्मेशन यही मिल रही है कि अगले 1 घंटे तक कम से कम जो है वो वक्त लग सकता है इसे और रिस्टोर होने के लिए। कुछ कुछ इलाकों में, जैसे कि आपको अंकुर त्यागी बता रहे थे, फेज वाइज मैनर में जो है इलेक्ट्रिसिटी को रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन एक बड़ा अभी भी तबका लोकेशन ऐसा है जहां पर अभी तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं आई है, पूरी तरीके से ब्लैकआउट है। मैं आपको ये बता रहा था कि मैंने अभी कुछ समय पहले मोटरमैन से भी बातचीत किया और इनसे भी जानने की कोशिश की क्या आपके साथ कोई कम्युनिकेशन हुआ है, तो अभी तक वेस्टर्न लाइन पर जो है कोई कम्युनिकेशन नहीं हुआ है। भले ही हार्बर लाइन की जो सेवा है वो कुछ हद तक शुरू की गई है, ऐसा दावा जो PROs हैं वो कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल वेस्टर्न लाइन पर अभी तक ऐसी कोई अपडेट कम से कम मोटरमैन तक नहीं है और यात्रियों तक के लिए नहीं है कि आखिर ये सेवाएं कब तक बहाल होंगी। लगभग पूरी ट्रेन जो है वो सचिन खाली हो चुकी है, जो यात्री थे सब लोग एक एक करके पैदल ही जो है वो पटरी से निकल चुके हैं आगे, ताकि वो मेन रोड पर जाएं, वहां से किसी तरीके से जो है वो अपने गंतव्य स्थान तक पहुंच सके। फिलहाल जिन लोगों को भी तकलीफ है, अगर कोई जो है डिजिटल हमारी प्लेटफॉर्म पर ये इस न्यूज़ को देख रहा है मुंबई में खास तौर से, तो उनके लिए भी ये, या फिर जिनके रिश्तेदार देश के दूसरे हिस्सों में हैं उनके लिए ये जानकारी अहम है कि अगर आपके कोई रिश्तेदार कहीं फंसे हुए हैं, कोई इमरजेंसी है, तो आप तुरंत जितने भी जो हेल्पलाइन नंबर्स हैं, खासतौर से मुंबई पुलिस का कंट्रोल जो रूम है उसे भी आप अप्रोच कर सकते हैं, 100 नंबर यहाँ पर डायल करके, या फिर उनके लैंडलाइन नंबर्स आपको internet से मिल जाएंगे।
लेकिन एक सवाल और भी है ना, ठीक है फिलहाल तो प्रायोरिटी यही है कि कितनी जल्दी रेस्टोर की जाए, कितनी जल्दी इमरजेंसी सर्विसेज रेस्टोर हो, लेकिन सवाल तो ये भी सबसे बड़ा उठता है ना कि आखिरकार मुंबई आर्थिक राजधानी, वो भी सोमवार का दिन, ठीक है ये कोई नेचुरल, ये ह्यूमन फेलियर तो है नहीं, ये ठीक है मैकेनिकल फेलियर है, लेकिन ऐसा कैसे हो गया और उसको दुरुस्त करने के लिए क्या इतना लंबा वक्त लगेगा कि 3 घंटे के करीब?
इसके अलावा आप फायर ब्रिगेड के जो नंबर्स हैं वहाँ पे फोन कर सकते हैं।
क्योंकि मुंबई में तो एक एक सेकंड हमने देखा है कि मुंबई किस तरीके से स्टैंड स्टिल हो जाती है, तभी हमने देखा कैसे खड़ी नजर आ रही है। वो ये लोकल अपने आप बताने के लिए काफी है। ये लोकल जो कि मुंबई का चेहरा हम ये कह सकते हैं, मुंबई इस वक्त सड़क पर है, मुंबई इस वक्त खड़ी हुई है। साइन से नित्यानंद है। नित्यानंद, आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है?
जी, पहले तो मैं आपको यहाँ मैं मौजूद हूँ, petrol pump के बाहर मौजूद हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ जो पेट्रोल प्रोवाइड किया जाता है, डीजल प्रोवाइड किया जाता है, यहाँ लाइट जाने की वजह से यहाँ का सिस्टम काम नहीं कर रहा है, जिसके चलते आमतौर पर यहाँ काफी भीड़ होती है। आप देख सकते हैं यहाँ लोग बाहर वेट कर रहे हैं कि कब जो है वो लाइट आएगी, उसके बाद ये पेट्रोल भराएंगे। हमारे साथ कुछ ऐसे ही लोग हैं, सीधा मिली से क्या कहेंगे आप? आप फंसे हैं लाइट जाने की वजह से, क्या कहेंगे?
सर क्या कहें, 2 घंटे से खड़े हैं, लाइट नहीं है, परेशानी इतनी हो रही है और गर्मी भी इतनी ज्यादा तेज है और क्या करें, वापस जा नहीं सकते। वापस कैसे जाए, ट्रैफिक।
जा नहीं सकते।
और इस बीच एक और बड़ी खबर मुंबई बिजली संकट से जुड़ी हुई ये खबर है, वो ये खबर है कि मुंबई के कई इलाकों में बिजली आपूर्ति बहाल कर दी गई है, जिसकी जानकारी आपको अंकुर त्यागी ने सबसे पहले दी। नरीमन पॉइंट वो इलाका है जहां बहुत से ऑफिसेज हैं, कमर्शियल ऑफिसेज हैं, प्राइवेट ऑफिसेज हैं, सरकारी ऑफिसेज भी हैं। नरीमन पॉइंट में फिलहाल बिजली बहाल कर दी गई है। मुंबई संकट से जुड़ी ये बड़ी खबर आ रही है, जहां नवी मुंबई के भी कई इलाके हैं जहां पर बिजली बहाल कर दी गई है। petrol pump जहां पर अभी साइन पर खड़े हुए थे नित्यानंद, वहां पर लोग फंसे हुए हैं, पेट्रोल भरवाने के लिए पहुंचे थे, लेकिन 2 घंटे से ज्यादा हो गया, वहां पर petrol pump नहीं चल रहा है। और अगर हम बात करें बाकी और इलाके जहां से धीरे धीरे करके खबरें आ रही है, क्या ये राहत की खबर है अंकुर त्यागी कि कुछ ही देर में इन इलाकों में इजाफा होगा और इस पूरे मुंबई के बिजली संकट में लगभग सभी जगहों पर बिजली रिस्टोर की जाएगी? और इस वक्त तक कितने इलाके जहां रिस्टोर की गई है?
सचिन, मैं उससे पहले आपको एक अपडेटेड इंफॉर्मेशन उन लोगों के लिए बता दूं जो मुंबई से लंबी जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन है उनमें सफर कर कर दूसरे स्टेट में जाने की तैयारी कर रहे थे। वेस्टर्न लाइन पे दो सबसे बड़े स्टेशन आते हैं, एक आता है बांद्रा टर्मिनस और दूसरा आता है मुंबई सेंट्रल। वहां से सुबह के वक्त में कई सारी गाड़ियां हैं जो रवाना होती हैं, दिल्ली की तरफ जाने वाली गाड़ियाँ होती हैं, उत्तर प्रदेश की तरफ, बिहार की तरफ, पंजाब की तरफ जाने वाली गाड़ियां होती हैं। उनमें 5 ऐसी ट्रेन हैं लॉन्ग डिस्टेंस की जो अफेक्ट हुई हैं। मैं आपको उन लोगों के लिए जानकारी दे रहा हूं जो सामान बांध के तैयार बैठे हुए हैं या निकलने की तैयारी कर रहे हैं। वो प्लीज़ आप मोबाइल ऐप या फिर वेबसाइट के जरिए Zee News को देखिए, हम अपडेटेड इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। 5 ट्रेन जो सबसे बड़ी हैं, पहला जो आता है बांद्रा टर्मिनस से निकलने वाली अमृतसर के लिए जो स्पेशल ट्रेन है वो 11:15 की थी, उसको रीस्केड्यूल किया गया है 1 बजे के लिए। जो लोग पंजाब जाने वाले हैं बांद्रा से निकलकर, मुंबई से निकलकर बांद्रा टर्मिनस से ट्रेन होती है 09025, ये ट्रेन अमृतसर तक जाती है। कई बड़े स्टेशन होते हैं, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, दिल्ली के कवर करते हैं। उन तमाम यात्रियों के लिए सबसे बड़ी सूचना उनकी, जो अभी आप घर से मत निकलिए, कोरोना का टाइम है, 1 बजे की आपकी ट्रेन है, उसके हिसाब से आप अपना टाइम स्केड्यूल कीजिए।
दूसरा 02925 बांद्रा टर्मिनस से छूटने वाली अमृतसर पश्चिम एक्सप्रेस, ये भी बहुत महत्वपूर्ण ट्रेन है। ये 12 बजे की ट्रेन निकलती है, इसको भी रिस्केड्यूल किया गया है 1:15 के लिए। आप अपनी जर्नी, आपको निकलना है क्योंकि ट्रैफिक सड़कों पे बहुत है, इसीलिए आप उसी अकॉर्डिंग अपनी जर्नी को प्लान कीजिए।
हाँ
तीसरी बड़ी ट्रेन 02933 अहमदाबाद मुंबई सेंट्रल, जो कर्णावती स्पेशल ट्रेन है, ये बोरीवली से डिपार्ट होती है, इसको भी रिस्केड्यूल किया गया है। 0909115 सयाजी नगर एक्सप्रेस, ये बोरीवली स्टेशन से बहुत जल्दी अभी छूटने वाली है और उसके बाद ये आगे निकल जाएगी। इसके अलावा 0249 बांद्रा टर्मिनस जोधपुर सूर्यनगरी राजस्थान जाने वाले जो यात्री हैं, जो इस वक्त Zee News के एप्लीकेशन और वेबसाइट यूज कर रहे हैं, वो ये जो ट्रेन है ये डिपार्ट होती है 1:30 पे, 1:30 बजे, उसको रिस्केड्यूल किया गया है 2:30 पर। जल्दी मत कीजिए, आपके पास स्पेयर टाइम है। आप Zee News का एप्लीकेशन, Zee News के वेबसाइट पर लाइव जाके देख सकते हैं। आप पंजाब जा रहे हैं, आप अहमदाबाद जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं, राजस्थान जा रहे हैं, मध्य प्रदेश जा रहे हैं, इन रूट्स को लेकर अपनी जर्नी को इस हिसाब से आप प्लान कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी अपडेटेड इंफॉर्मेशन Zee News दे रहा है।
ठीक है, राकेश त्रिवेदी भी हमारे साथ बने हुए हैं। देखिए वो उसी जगह पर मौजूद है जहां पर अभी ये लोकल खड़ी हुई है। बोरीवली की तरफ जा रही थी लोकल, लेकिन फिलहाल नहीं चल पाई है। राकेश त्रिवेदी लगातार खड़े हैं क्योंकि वहां पर लोग भी अंदर पंखा तक नहीं चल रहा है क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। लोग इंतजार कर रहे हैं, बहुत दूर दूर तक उन्हें जाना है। वहीं नित्यानंद भी मौजूद हैं। तो मुंबई के एक एक हिस्से, एक एक चप्पे से जुड़ी कहां कहां बिजली रिस्टोर हो गई है, कहां इस वक्त सर्विसेज कैसी चल रही है, क्या ठीक हो रहा है, और साथ ही साथ बिजली मंत्री से लेकर के बिजली कंपनी क्या कह रही है, वो भी हर अपडेट हम आपको लगातार हर जानकारी के साथ, सटीक जानकारी के साथ Zee News पर देते रहेंगे, क्योंकि रिपोर्टर मौके पर है, खबर की विश्वसनीयता है, गवाहों और एक्सपर्ट्स की बाइट हम लगातार दे रहे हैं और लगातार क्योंकि हमारे रिपोर्टर्स वहां पर मौजूद हैं इसलिए तकनीकी विश्वसनीयता भी है। पूरी क्रेडिबिलिटी के साथ हमें खबर दे रहे हैं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.